ओम शांति। संगम युग की ये सुहानी वेला, जब भोलानाथ भगवान स्वयं इस सृष्टि पर अवतरित होकर बच्चे, बूढ़े, जवान, जिन सब की वाणी से परे जाने की अर्थात वानप्रस्थ अवस्था है, ऐसे समय में आकर हर बच्चे को, हर बच्चे की नब्ज देखकर श्रीमत देते और ऐसी सेवा करना सिखाते जिससे सारे विश्व का उद्धार हो जाता। आइए रिवाइज करते हैं आज के 12 मई 2022 के महावाक्यों को। आज की मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा, दाता, परम पिता, ज्ञान सागर, गति सदगति दाता, सब गुरुओं का सदगति दाता, निष्कामी, भोलानाथ, गॉड फादर, स्वर्ग का रचयिता। संगम युग पर आकर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते? वर्षा देते, पावन बनाते, कांटे से फूल बनाते, मुक्ति धाम में ले जाते, स्वर्ग की बादशाही देते, साधु लोगों की सदगति करते, गरीब भोले बच्चों को ऊंच ते ऊंच साहूकार बनाते। शिव बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? पुण्य आत्मा बन जाएंगे, बुद्धि का ताला खुल जाएगा, अंतमति सो गति हो जाएगी। क्या होने से क्या होता है? पढ़ाई करेंगे तो राजाई मिलेगी, एक धर्म की स्थापना हो जाएगी तो अनेक धर्म वापस चले जाएंगे। मन और बुद्धि को अनुभव की सीट पर सेट करेंगे तो कभी अपसेट नहीं होंगे। अभी कमाई करेंगे तो 21 जन्मों के लिए पद पाएंगे। किसको क्या कहा जाता है? शिव को भोलानाथ, निराकार को भगवान, वानप्रस्थ को मुक्तिधाम, तीजरी की कथा को तीसरा नेत्र मिलने की कथा, पाप आत्माओं के हिसाब किताब चुकतू करने के समय को कयामत का समय। हम बच्चे किन बातों को जानते हैं? राजधानी स्थापन हो रही है, हम पतित से पावन बन रहे हैं, सूर्यवंशी ही चंद्रवंशी बनते हैं, ब्रह्मा में शिव बाबा की प्रवेशता है। हम सूर्यवंशी मालिक थे, फिर आहिस्ते आहिस्ते गिरते गए। सूक्ष्म वतन में है ब्रह्मा विष्णु शंकर, प्रजापिता ब्रह्मा यहाँ है। हम भगवान द्वारा राजयोग सीख देवी देवता स्वर्ग के मालिक बने हैं। यह सच्चा सच्चा वानप्रस्थ है। बच्चे बूढ़े जवान सभी वानप्रस्थी हैं। हम बाबा के सम्मुख हैं, वे हमें लायक बनाकर कांटे से फूल बनाकर साथ ले जाएंगे।
सदा कौन सा खुशी का गीत गाना है? वाह बाबा वाह, वाह मेरा भाग्य वाह। सबसे बड़ी खुराक कौन सी है? खुशी। हमें किन बातों की धारणा करनी है? डबल दानी बनना है, मम्मा बाबा जैसी सर्विस करनी है, पुरानी दुनिया की किसी भी चीज़ में लगाव नहीं रखना है। अब नाटक पूरा होता है, हिसाब किताब चुकतू कर घर जाना है, इसलिए योग बल द्वारा पापों से मुक्त हो पुण्य आत्मा बनना है। इस दुनिया में किसी भी बात का शौक नहीं रखना है, क्योंकि यह कब्रिस्तान होने वाली है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हमें इस कब्रिस्तानी दुनिया को छोड़कर पुण्य की दुनिया में जाना है, तो इस बात पर अटेंशन दें कि अब कोई भी पाप कर्म न कर, समय को सफल कर शिव बाबा की याद से श्रीमत अनुसार सर्विस करें और स्वयं को उन्नत कर ऊंच पद की प्राप्ति कराएं। ओम शांति।